नमस्कार दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तो तुला राशी वाले जातकों को बताना चाहेंगे आपको भेंकर तुफान का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि आप अपने जीवन में देखा होगा कि जब से महीना प्रारम्ब हुआ है आप अपन आपको बताना चाहेंगे कि 9 जुलाइक की सुभः तुला राशी वाले जातकों को भेंकर तुफान का सामना करना पड़ सकता है आपको बताएंगे वीडियो को लाइक करगे चैनल को सब्सक्राइब अब सखर लें ताकि रोजाना राशी फल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दुनों को और भी ज़ादा बहतर बना सकें तुमित्रों आपको बताना चाहेंगे कि तुलाराशी वाले जातकों को अपने सभविस्य में अपने सभी प्रकार के समस्याओं से कश्टों से शुटकारा प्राप्त होने वाला है और आपको भ्यंकर तुफान का सामना भी करना पड़ सकता है आपका स्वाहत थोड़ा से प् को बकरी में किये प्रियास सार्थक साबित होंगे और घर से थोड़ी दूरी पर आपको कारिकरने के 22 मोकर भी प्राप्त हो सकते हैं महिलाओं को भी अपने कामकाज को बढ़ाने के और अपनी अकलक्ष वि अलग पहचान बनाने के 22 मोकर भी प्राप्त हो सकते हैं आपके परिवार वाले आपके घर वाले आपके सहाता कर सकते हैं तथा अब आपके दामपत्य जीवन में प्रेम और बढ़ेगा जो लोग प्रेम जीवन में जी रहे हैं उन लोगों को भी अपने प्रेम से बातों करने के बहत्रिन मोके भी प्राप्त हो आपको बैपार में काफी जादा लाव की प्राप्ती हो सकती हैं। मत्रों तुलाराशी वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपको भेंकर तुफान का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में अचानक से बढ़ता हुआ खर्च भी आपको फ्रेसान कर सकता है। बैतर होगा आप अपने खर्चों को थोड़ा सा कंट्रोल करने की अवस्य कोशस करें। खर्चों पर आपको लगाम लगाने की विशेश जरूरत रहेंगी। और बेवज़ा की यात्राओं पर जाने की वज़़ा से आपके धन खर्च में भी इजाफ़ा हो सकता है। इसलिए आपको सावधान सतर को समहल कर रहने की विशेश जरूरत रहेंगे। अन्य था आपको मुसिवतों का आपको समस्याओं का सामना भे करना पड़ सकता है। मत्रों आव विवाहितों को विवा का प्रिस्ताव फ्राप्त हो सकता है। और विवाह के मारग में आपको तुलाराशी वाले दूर कर सकते हैं। तथा आप अपने जीवन साथी को जादा से जादा समझने का प्रियास कर सकते हैं। भाग का साथ असितारा बुलंद रहेगा जिनसे कुछ काम आपके जरूर पूरे होंगे। नौकरी में भी आपको अच्छे नतीजे हासिल होंगे। कामकाज के सिल्सलों में किये गए प्रियास सफल होंगे। आपको उमीद के मुताविक मुनाफवी प्राप्त हो सकते हैं। दामपत्य जीवर में तनाव के वावजूद जीवन साथे आपका साथ दे सकता है और उसके साथ आपको खुस्यों की प्राप्त हो सकती हैं। आप चुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। खर्चों में अचानक बढ़ोत्री के कारण आपको थोड़ी से समस्यावी भी उत्पन्न हो सकते हैं। और प्रिवार के ध्यान आपको रखने की विशेश जरूरत रहेंगी। अब विवाहितों को विवाह का प्रिश्ताव प्राप्त हो सकता है। विवाह के मार्ग में आ रही वाधाएं दूर हो सकती हैं। बैवसाइक शेतर में प्रगती होंगी और आर्थिक धनलाव की स्तितिया भी बन सकती हैं। आपको अपने कारी शेतर में सफलता हासल होंगी तथा आपको सफलता मिलने के कारण आपका मनुबल भी काफी वड़ सकता है। और आपके जीवन के साथ साथ आपके धन्दोलत में भी इजाफा अवस्य होगा आपकी आई में निश्चित रौप से बढ़ोतरी होंगी। तथा आपको बताना चाहेंगे कि पारिवार के माहोल को अच्छा बनाए रखनी के अवस्य कोसिस करें। अन्य था परिवार में आपको किसी प्रकार की मदभेत के कारण समस्याएं भी उत्पन न हो सकती हैं। बहतर होगा आप अपने निजी और वहवाईक जीवन को बहतरीन बनाने की अवस्य कोसिस करें। तथा आपको अपने कारिशेतर में अनुकूल प्रिनामों की प्राप्ति के लिए भी प्रियास अवस्य करने होँगे। और आपके बहवाईक जीवन में भे आपको काफी अच्छा सुनवरा अउसरों की प्राप्ती हो सकती हैं। और कारिशेतर में आपको सफलता मिलने से आरतिक इस्थितियां आपके मजबूत रहेंगी। धार्मिक और सामादिक कार्यों में आप बढ़ चल कर हिस्सा ले सकते हैं, बढ़ चल कर भाग ले सकते हैं। हो सकते हैं यह समय मित्रों आपके लिए काफी सांदार रहेगा तथा तुलारासी वाले जिवन और जिन्दगी की रूप रेका में काफी बड़ा प्रिवर्तन भी होने वाला है जिनकी वज़ा से आप लोगों के धंदोलत में इजाफ्य होंगे आप लोगों पर माता लक्ष्मी की विशेश कृपा जिनके कारण माता लक्ष्मी आपके सवी दुख तकलिफों को की सहाता कर सकती है आपके सुक्साद्रों के श्तर्आ में बढ़ोतरी होंगी तथा आप अपने आपको बहतर सावित कर सकते हैं जिन लोगों पर भी माता लक्ष्मी की किरपा होती हैं वे बहुत जल्द भाग्य साली हो से हैं बहोत जल्द धर्मान बनने वाले होते हैं तथा आपको बिजनस के बारे में सोच विचार करने होंगे यसमें आप लोगों के लिए काफिस्व रहेगा आपके आर्थिक इस्तितियों को बदलने में आपके जीवन को काफिय अनुरूप बनाने में आपके सहाता कर सकता है और आपके जीवन को अनु प्रिवर्तन करने के 72 प्राप्त होंगे आपको अपने जीवन में तरकी का लाव प्राप्त हो सकता है बैपार के छेतर में आप अधिक धन लाव कर सकते हैं जिनसे आपके घर में खुशी का माहूल बना रहेगा तथा तुलारासी वाले लोगों पर भगवान बजरंगवली की विशेश्क्रपा बनी रहेंगी जिनके कारण आपको अपने जीवन में खुश्यों की फ्राप्त हो सकती हैं कामकाज में आपका मन लगा रहेगा कामकाज में मन लगने की वज़ा से आपके क्रियकलाप और द्यानिक जीवन को भी कापी अच्छा बना सकते हैं आपके सभी चिंताएं अवस्य दूर होंगी तुलारासी वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपको किसी मित्रिया किसी महत्मुन व्यक्तियों से मुलकात करने के मौके भी प्राप्त होंगे तता सुबह से ही आप लोगों को कारोबार में भी विर्दी देखने को मिल सकते हैं आप अप चाहों में सफलता अवस्य फ्राप्त होंगी आपके लिए आने वाला समय बहुत इस्सु रहेगा आपके लिए नई खुसियों आ तरक्की को भी लेकर आ रहा हैं आपके बहवाईक जीवन में लगातार प्यार वड़ सकता हैं और आपको खुसकवरी के साथ-साथ आपके ज कर सकता हैं यह समय आपके लिए उपयोगी के साथ-साथ आपके दैनिक निचरिया को बहत्तरिन बनाने के विशेश प्रियास भी विशेश रूप से आपको करने होंगे आप नए मोबाईल नए गेज़ेट या नए किसी महत्पुन वश्तों के खरिदारी कर सकते हैं जिनके समाज में अपने कलग्च भे अलग पहचान भे आसानी से बना सकते हैं जो लोग और विवाहित हैं और विवाहितों को विवाह का प्रस्ताव प्राप्त हो सकते हैं विवाह के मार्ग में आरही वाधायें दूर हो सकते हैं आप अपने दिन चरियां में वैस्त होने के वाव कर सकते हैं सपनों को पूरा करने के लिए आप काफी जादा प्रियास और काफी जादा उत्साहित भी रह सकते हैं आपके सभी सपने अवस्य पूरे होंगे और आप अपने जीवन में सफलता को प्राप्त करते हुए अपने सभी कार्यों को अपने नरूप पूरा करने के दिमाग के कारण आप सभी प्रकार के दुख तकलिफों से चुटकार अवसे हे प्राप्त कर सकते हैं आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होगा आपके खुश्यों में इजाफि होंगे बेवज़ा के तनाव से दूर रहने के जुरत रहेंगी क्योंकि आखिरकार आपको इन सभी समस्याओं से चुटकारा अवसे प्राप्त होंगी आप अपने दोस्तों और रिष्टिदारों से काफी ज़्यादा मिलाकात कर सकते हैं और आप अपने इमांदारी से हर एक कारी को सफलता पुरुवक पूरा करते हुए आप अपने प्रिय व्यक्तियों के साथ रुमैंटिक समय भी व्यत्तित कर सकते हैं रुमैंटिक समय और रुमैंटिक साम को व्यत्तित करने से आपका दिन काफी अच्छा व्यत्तित हो सकता है परतियों किताओं परिक्षाओं में सफलता आपको अवस से हासिल होंगी आपका दिन बहतर बरें इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमा तादी अवस से लिखें आपका दिन सुभ हो मंगलकारी हो जैमा